आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है पिछले वीडियो में हमने विलयन, निलंबन तथा कोलाइट के बारे में अध्ययन किया इस वीडियो में हम मिश्रण के घटकों के प्रिथक करण Separation of Components of Mixtures का अध्ययन करेंगे जैसा की हम जानते हैं, हमारे आसपास के अधिक्तम पदात मिश्रण के रूप में पाए जाते हैं इन मिश्रणों के घटकों को प्रिथक करने के लिए विभिन प्रकार की विधिया प्रयोग में लाई जाती है लेकिन आप सोच रहे होंगे कि घटकों को मिशरण से प्रिथक करने की क्या आवशकता है प्रिथक करने से मिशरण के प्रत्ये घटक के बारे में जानकारी प्राप्त करना और प्रयोग मेंलाना सुगम हो जाता है विश्मांगी मिश्रण को साधारन भौतिक प्रक्रियाओं जैसे हाथ से चुनकर, छन्नी से चानकर इत्यादी द्वारा प्रिथक किया जा सकता है परन्तु, क्या सभी मिश्रणों को हम भौतिक प्रक्रियाओं द्वारा प्रिथक कर सकते हैं? उदारण तह, क्या हम स्याही को किसी भौतिक प्रक्रिया द्वारा उसके घटकों में प्रिथक कर सकते हैं? नहीं, स्याही जैसे मिश्रणों को प्रिथक करने के लिए विशेश तक्नीकों को प्रयोग में लाया जाता है आईए, अब हम इन में से कुछ तक्नीकों का अध्ययन करें सबसे पहले हम वाश पी करन, एवापरेशन के बारे में जानेंगे चलिए, इसे एक ख्रिया कल्ब द्वारा समझने का प्रयास करें आधा बीकर जल लें अब बीकर के मुख पर वाच ग्लास रखें और वाच ग्लास पर कुछ बूंद स्याही डालें अब बीकर को गर्म करना शुरू करें आप क्या देखते हैं? हम देख सकते हैं कि वाच ग्लास से वाश पी करन एवापरेशन हो रहा है हम वाश्पी करण होने तक बीकर को गर्म करना जारी रखेंगे कुछ देर बाद आप देखेंगे कि वाच ग्लास पर कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है तब हम उसे गर्म करना बंद कर देंगे क्या वाच ग्लास पर कोई अवशेश बचा है? जी हाँ, हम देख सकते हैं कि वाच ग्लास पर नीले रंग का घटक डाई अवशेश के रूप में नजर आता है तो आपके विचार में वाच ग्लास पर से किसका वाश्पी करण हुआ है? बिल्कुल ठीक, वाच ग्लास पर से जल का वाश्पी करण हुआ है इसलिए अब हम इस क्रिया कल्ब द्वारा ये निशकर्श निकाल सकते हैं कि स्याही जल और रंग के घटकों से बना एक मिश्रण है जिसमें जल एक विलायक, सॉल्वेंट और रंग एक विलेय पदार्थ, सॉल्यूट है और हम वाश्पी करण, एवापरेशन द्वारा विलायक, सॉल्वेंट से विलेय, सॉल्यूट को स्याही जैसे मिश्रणों में से प्रिथक कर सकते हैं आईए अब हम प्रिथक करण की दूसरी तक्नीक, अब केंद्रण, सेंट्रिफ्यूज के बारे में जाने एक पात्र में थोड़ा संपूर्ण क्रीम युक्त दूद ले अब इसे एक छन्नी द्वारा चान कर क्रीम को दूद से प्रिथक करने का प्रयास करें क्या आप इसमें सफल रहे? नहीं, ऐसा क्यों? धरसल दूद में मौजूद क्रीम के करन इतने छोटे होते हैं कि ये च्छानक पात्र से बाहर निकलाते हैं फिर हम क्रीम युक्त दूद जैसे मिश्रणों को कैसे प्रिथक कर सकते हैं? आईए, अब हम इस क्रीम युक्त दूद को एक परक नली मिलें अब एक अपकेंद्रिय यंत्र सेंट्रिफ्यूजिंग मशीन से इसे दो मिनिट तक अपकेंद्रित करें आप क्या देखते हैं? अब केंद्रिय यंत्र को तेजी से घुमाय जाने पर दूद के भारी कन नीचे बैठ जाते हैं और क्रीम के हलके कन ऊपर रह जाते हैं क्रीम युक्त दूद जैसे मिश्रण, जैसे रक्त, अप्शिष्ट जल, इत्यादी जिनमें मौजूद घटकों के कन बहुत छोटे होने के कारण चानन विधी द्वारा प्रिथक नहीं किये जा सकते हैं इस सिधान अब केंद्रण द्वारा प्रिथक किये जा सकते हैं आए अब हम अघुलनशील द्रव्यों, इनसॉल्यूबल लिक्विद्स के मिश्रण के प्रिथक करण की तक्नीक के बारे में जाने इस क्रिया कल्प में हम एक प्रिथक करण कीप में मिट्टी के तेल और जल के मिश्रण को डालेंगे अब हम कुछ देर तक इसे शान्त छोड़ देंगे कुछ देर बाद आप क्या देखते हैं? जी हाँ, कुछ देर बाद जल तथा तेल की प्रिथक प्रिथक परते तयार हो जाती है लेकिन ऐसा क्यूँ? ऐसा इसलिए संभव होता है क्योंकि जल और मिट्टी का तेल अघुलनशील द्रव्य इन्सॉल्यूबल लिक्विद्ज है मिट्टी का तेल जल से हलका होने के कारण ऊपर की ओर उठकर प्रिथक परत बना लेता है जल भारी होने के कारण नीचे की परत में रह जाता है अब हम प्रिथक करण टीप के स्टॉप कॉर्क को सावधानी पूर्वक खोल कर नीचे वाली जल की परत को एक बीकर में निकाल सकते है जैसे ही तेल नीचे पहुँचे स्टॉप कॉर को बंद कर दे इस तरह हम देख सकते हैं कि आपस में नहीं मिलने वाले द्रव्य अपने घनत्व के अनुसार विभिन परतों में प्रिथक हो जाते हैं इसलिए प्रिथक करण कीप की सहायता से अघुलंचील द्रव्यों के मिश्रण जैसे जल और तेल, पिगला हुआ लोहा और स्लैग यानि की धातुमल इत्यादी को प्रिथक किया जा सकता है आएए अब हम अगली तक्नीक उर्धम पातन सबलिमेशन के बारे में जाने एक चीनी मिट्टी की प्याली में नमक और अमोनियम क्लोराइड का मिश्रण ले अब इस प्याली को एक कीप को उल्टा रख कर ढखें और कीप की नली के खुले सिरे को रूई से बंद कर दें अब एक बर्णर का उपयोग कर चीनी मिट्टी की प्याली को धीरे धीरे गर्म करें आप क्या देखते हैं जैसे जैसे प्याली गर्म होती है अमोनियम क्लोराइड की वाश्प प्याली की ऊपर की ओर उठने लगती है और कुछ देर बाद कीप की ठंडी सतह पर वो वाश्प थोसी क्रित होने लगती है चीनी मिट्टी की प्याली को तब तक गर्म करते रहें जब तक उसमें से वाश्प उठना बंद नहीं हो जाता अब बर्नर को बंद कर दें और कीप में ठोसी क्रित हुई अमोनियम क्लोराइड को एक प्याली में खरोच कर निकाल लें इस तरह हमने नमक और अमोनियम क्लोराइड के मिश्रण को प्रिथक कर लिया लेकिन ऐसा क्यों संभव हुआ? ऐसा इसलिए संभव हो पाया क्योंकि अमोनियन क्लोराइड एक उर्धुव पातित हो सकने वाला अव्याय है जो गर्म करने पर ठो सवस्था से सीधे गैस अवस्था में परिवर्थित हो जाता है इस त्रियकल द्वारा हम ये निश्कर्ष निकाल सकते हैं कि ऐसे मिश्रण जिन में उर्धुव पातित हो सकने वाले अव्याय जैसे कपूर, नेफ्थलीन, एंत्रोसीन इत्यादी को उर्धुव पातित न होने योग्य अशुद्धियों से प्रितक करने के लिए उर्धुव क्रोमेटोग्रफी, आये इसके बारे में एक क्रियकल्ब द्वारा समझे, चानक पत्र की एक पतली परत लें, इसके निचले किनारे से तीन सेंटीमीटर उपर पैंसिल से एक रेखा खीच लें, अब उस रेखा के बीच में एक स्केच पेन की सहायता से जल में घुलनशील स च्याही की एक बूंद रखें, इस बूंद को सूखने दें, अब एक जार में थोड़ा जल लें और उसमें इस चानक पत्र को इस प्रकार रखें कि वो जल की सतह से ठीक उपर रहें, अब इसे शांत छोड़ दें आप क्या देखते हैं? चानक पत्र पर प्रिथक प्रिथक रंग नजर आ रहे हैं, ऐसा क्यों हुआ? जैसे जैसे जल चानक पत्र पर उपर की दिशा की ओर अग्रसर होता है, वो डाई के कणों को भी अपने साथ ले लेता है प्रायह डाई दो या दो से अधिक रंगों का मिश्रण होता है रंग वाला घटक जोकी जल में अधिक घुलनशील है, तेजी से उपर उठता है और इस प्रकार रंगों का प्रिथक करन संभव हो जाता है मिश्रण से घटकों को प्रिथक करने की इस विधी को क्रोमेटोग्रफी कहते हैं ये एक ऐसी विधी है जिसका प्रयोग उन विलेय पदार्थों को प्रिथक करने में होता है जो एक ही प्रकार के विलायक में घुले होते हैं उदारन तह प्राकृतिक रंगों से पिगमेंट को प्रिथक करने में, रक्त से नशीले पदार्थों को प्रिथक करने में इत्याधी. अगली प्रिथक करन तक्नीक है आस्वन विधी, डिस्टिलेशन. आईए, इसे हमें क्रिया कल्ब द्वारा समझने का प्रयास करें. एक आस्वन फ्लास्क, डिस्टिलेशन फ्लास्क में असिटोन और जल का मिश्रण लें, इसमें एक थर्मामीटर लगाएं. अब उपकरन को इस तरह से व्यवस्थित करें. मिश्रण को धीरे-धीरे गर्म करें और सावधानी पूर्वक थर्मामीटर का अवलोकन करें. जैसे-जैसे मिश्रण गर्म होता है, आप क्या अवलोकित करते हैं? लगभग 56 डिगरी सेलसियस पर असेटोन की वाश्प आस्वन फ्लास्प में उपर उठती नजर आती है. ये असेटोन की वाश्प जल संगनक से गुजरने पर संगनित होकर पुनह द्रव्य अवस्था में बीकर में जमा होना शुरू हो जाती है. इस तरह हम असेटोन और जल के मिश्रन को आस्वन विधी, डिस्टिलेशन द्वारा प्रिथक कर सकते हैं. अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों संभव हो पाया? ऐसा इसलिए संभव हो पाया क्योंकि ऐसेटोन और जल का मिश्रन ऐसा मिश्रन है, जो विगटित हुए बिना उबाला जा सकता है. और उसके घटकों ऐसेटोन तथा जल के क्वतनांकों 56 डिग्री सेल्सियस और 100 डिग्री सेल्सियस के मध्य अंतराल हैं. दो या दो से अधिक घुलनशील द्रव्यों, जिनके क्वतनांक का अंतर 25 कैल्विन से कम होता है, कि मिश्रन को प्रिथक करने के लिए प्रभाजी आस्वन विधी का प्रयोग किया जाता है. आप सोच रहे होंगे कि प्रभाजी आस्वन विधी द्वारा तो हम केवल द्रव्यों के मिश्रन को प्रिथक कर सकते हैं, लेकिन यदि हमें ग्यासिय मिश्रन को प्रिथक करना हो, तब भी क्या हम आस्वन विधी का प्रयोग कर सकते हैं? आईए हम वायू के उदाहरन द्वारा इसके बारे में जाने वायू एक समांगी मिश्रन है तथा इसके घटकों को प्रभाजी आस्वन द्वारा प्रिथक किया जा सकता है मान लीजिए हमें वायू से ओक्सिजन गैस को प्रिथक करना है ऐसा करने के लिए पहले हम उपकर्णों को इस तरह व्यवस्थित करें हमें वायू से ओक्सिजन को प्राप्त करने के लिए वायू में उपस्थित दूसरी गैसों को प्रिथक करना होगा द्रव्य वायू प्राप्त करने के लिए पहले वायू पर दबाव बढ़ाया जाता है और फिर ताप को घटा कर उसे ठंडा कर सम्पीडित किया जाता है इस द्रवित गैस को प्रभाजी आस्वन स्तंभ में धीरे धीरे गर्म किया जाता है जहां सभी गैसे विभिन उचाईयों पर अपने क्वतनांक के अनुसार प्रिथक हो जाती है अब अंत में आखरी प्रिथक करण टक्नीक है क्रिस्टली करण क्रिस्टलाइजेशन एक चीनी मिट्टी की प्याली में लगभग पांच ग्राम अशुद्ध कॉपर सलफेट ले जल की नियूनतम मात्रा में इसे घोल दे अशुद्धियों को चान लिए अब संत्रिप्त विलयन प्राप्त करने के जल को कॉपर सलफेट के घोल से वाश पीकरित करें विलयन को चानक पत्र से ढग दे तथा कमरे के तापमान पर इसे दिन भर ठंडा होने के लिए शान्त छोड़ दे आप क्या देखते हैं? हम देख सकते हैं कि चीनी मिट्टी की प्याली में कॉपर सलफेट के क्रिस्टिल है इस प्रक्रिया को क्रिस्टिली करन, क्रिस्टिलाइजेशन कहा जाता है अब आप सोच रहे होंगे कि इस प्रक्रिया को हम कौन से मिश्रणों को प्रिथक करने में प्रयोग कर सकते हैं क्रिस्टली करण का प्रयोग हम ठोस पदार्थों को शुद्ध करने में कर सकते हैं पुदाहरन के तौर पर समुद्री जल से नमक प्राप्त करते समय उसमें बहुत सी अशुद्धियां हो सकती है इन अशुधियों को दूर करने के लिए क्रिस्टली करण विधी का प्रयोग किया जाता है क्रिस्टली करण वो विधी है जिसके द्वारा क्रिस्टल के रूप में शुद्ध ठोस को विलयन से प्रिथक किया जाता है और क्या आप जानते हैं क्रिस्टली करन विधी साधारन वाश्पी करन विधी से निम्नलिखित कारणों से उत्तम होती है एक कुछ ठोस विग्टित हो जाते हैं या कुछ चीनी के समान गर्म करने पर जुलस जाते हैं दो चानने के पश्चाद भी अशुद्ध विलेय पदार्थ को विलायक में घोलने पर विलेयन में कुछ अशुद्धियां रह सकती हैं वाश्पी करन होने पर ये अशुद्धियां ठोस को दूशित कर सकती हैं इस प्रकार मिश्रण की प्रकृति के अनुसार हमने सीखी गई विधियों में से किसी का प्रयोग कर हम शुद्ध पदार्थ प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों आज हमने मिश्रण के घटकों के प्रिथक करण separation of components of mixtures का अध्ययन किया अगली विडियो में हम मिश्रण के शुद्ध पदार्थों के प्रकार types of pure substances का अध्ययन करेंगे